Hey guys welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है दिव्यश और गाइस कोविन के ऊपर 11 जून का अपडेट ये है। बेसिकली जो एपीआई पोर्टल था, मतलब एपीआई जो एक्सेस करते थे हम लोग कोविन का, जिसके ऊपर से आपको टेलीग्राम के ऊपर जो नोटिफिकेशन आते थे। अब कई लोगों के मेरे पास में कमेंट्स आए थे कि सर जो टेलीग्राम के नोटिफिकेशन आते थे under45.in से, क्या अब वो अब भी रेगुलर रहेंगे, रिलायबल रहेंगे? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बत्तीस लाख ऑलरेडी यहाँ पे लोग रजिस्टर्ड है और इसके जो फाउंडर है वो बेसिकली बैटरी थॉमस है और दो लोग और है, सुजदीप जुनेजा एंड लिखित अग्रवाल। तो गाइस सबसे पहले तो हमें इन तीनों लोगों का thank you बोलना चाहिए बहुत बहुत ज़्यादा, क्योंकि बेसिकली कई मैक्सिमम लोगों को जो वैक्सीनेशन लग पाई है वो इसी वजह से लग पाई है क्योंकि टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर उनको प्रॉपरली अलर्ट्स मिल रहा था और उनको जो टाइमिंग थी सेंटर की वो ऑब्जर्व कर पा रहे थे। अब गाइस यहाँ पे ना दो प्रॉब्लम्स हो गई है। बैटरी थॉमस ने बेसिकली यहाँ पे ट्वीट किया हुआ है कि उन्होंने उनके उन्होंने मेल किया था बेसिकली रजिस्ट्रेशन करने के लिए, क्योंकि देखिए कोविन के ऊपर जो एपीआई का एक्सेस है वो दो तरीके से, एक तो है फ्री एक्सेस है जिसके अंदर लिमिट है, मतलब बेसिकली उसके अंदर लिमिट आप देख सकते हैं यहाँ पे कि बेसिकली आप एक तो पाँच मिनट का ओल्ड डेटा मिलेगा, प्लस आप केवल सौ एपीआई भेज सकते हैं हर पाँच मिनट के अंदर, फर फाइव मिनट, और उसके ऊपर भी पर आईपी एड्रेस, मतलब आईपी एड्रेस भी सिंगल होना चाहिए। तो गाइस केवल सौ एपीआई कॉल से तो काम चलने वाला नहीं है। तो गाइस यहाँ पे क्या होता था कि पहले ज़्यादा कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं था, लेकिन अब कोविन की जो नई वाली जो पॉलिसी आई है उसके अकॉर्डिंग उन्होंने यहाँ पे अप्लाई किया था। तो यहाँ पे बैटरी थॉमस की जो एप्लीकेशन है जो बेसिकली गवर्नमेंट को दी गई थी वो यहाँ पे उन लोगों ने रिजेक्ट कर दी है। तो अगर मैं इनकी Terms of Services की बात करूँ, जो अपडेट वाली जो टर्म्स एंड सर्विसेज है, तो उसमें साफ साफ ये लिखा हुआ है, तो यहाँ पे केवल जो रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशंस है उन्हीं को बेसिकली यहाँ पे पब्लिक एपीआई का एक्सेस मिलेगा। मतलब अगर उनको ज़्यादा एपीआई रिक्वेस्ट चाहिए तो ऑब्वियसली उनको partners at the rate CoWIN dot G O V dot in पे रजिस्टर यहाँ पे करना पड़ेगा। अब गाइस यहाँ पे प्रॉब्लम ये हुई है कि इनकी एप्लीकेशन यहाँ पे रिजेक्ट हो चुकी है, तो हो सकता है आने वाले कुछ दिनों के अंदर बेसिकली टेलीग्राम के ऊपर जो आपको अलर्ट मिलते हैं उसकी थोड़ी सी स्पीड यहाँ पे कम हो जाए। लेकिन यहाँ पे इन्होंने एक और कंफर्मेशन दी है, जैसे आप ट्वीट्स एंड रिप्लाईज में देखेंगे, किसी ने मेरा यहाँ पे वीडियो पोस्ट करके पूछा था कि सर जो basically terms of services update हुई है क्या उसका आपका जो टेलीग्राम के बॉट्स आप जो यूज़ कर रहे हैं बेसिकली उसके ऊपर कोई इंपैक्ट पड़ेगा? तो यहाँ पे इन्होंने साफ साफ जवाब दिया हुआ है कि alerts are unaffected by this. जी हाँ, we don't use any authenticate API to search for the slot. तो गाइस बेसिकली अभी तक राइट now जो आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट्स मिली है डेफिनेटली आप उसको यूज़ में कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब उससे कोई Terms of Services वायलेटेड नहीं हो रही है। बस इनको जो एपीआई का एक्सेस जो मिला हुआ है, हो सकता है आपको टेलीग्राम के ऊपर जो अपडेट्स हैं वो मिलना थोड़े से स्लो हो जाए। यहाँ पे न्यूज़ भी आई है कि बेसिकली यहाँ पे पेटीएम, मेक माई ट्रिप और इन्फोसिस इन सभी ने यहाँ पे इस चीज़ के लिए यहाँ पे अप्लाई कर दिया है। तो हो सकता है आने वाले कुछ दिनों में इन एप्लीकेशन के थ्रू भी आप जो है कोविन का यहाँ पे स्लॉट वगैरह बुकिंग कर पाएंगे। और गाइस यहाँ पे एक और न्यूज़ आ रही है ये, और गाइस यहाँ पे एक और दूसरी न्यूज़ ये है कि Twitter के ऊपर आज सुबह से यहाँ पे ट्रेंड कर रहा था कि कोविड कोविन का जो डेटा है बेसिकली जो डार्क वेब होता है जहाँ पे डेटा सेल किया जाता है ब्लैक मार्केट के अंदर, तो वहाँ पे किसी ने 800 डॉलर के अंदर 150 मिलियन लोगों का यहाँ पे डेटा लिस्टेड कर रखा है, जिसमें उनका name, mobile number, Aadhaar card number, ये सब कुछ है। लेकिन इसलिए यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्लियरिफाई कर दिया है कि भाई जो 15 करोड़ इंडियंस का जो डेटा है वो बिल्कुल सेफ है, यहाँ पे कोई भी ऐसी हैकिंग नहीं हुई है और जिस भी हैकर ने ये पोस्ट किया है उसकी वेबसाइट बिल्कुल मतलब कोई जेन्युइन वेबसाइट नहीं है। तो बेसिकली गाइस यहाँ पे गवर्नमेंट ने क्लेरिफाई कर दिया कि कोई भी डेटा हैक नहीं हुआ है और उसके पहले मॉर्निंग के अंदर ये न्यूज़ आई थी कि डार्क वेब के ऊपर यहाँ पे डेटा लिस्टेड है। अब पता नहीं क्या सच है, क्या, क्या सच है और क्या झूठ है, वो चीज़ आपको बेसिकली यहाँ पे डिसाइड करनी होगी। So guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर कोविन के ऊपर कोई भी अदर अदर अपडेट्स आते हैं तो उसके वीडियो मैं डेफिनेटली बनाऊंगा। Thank you guys, thank you.